नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करेंगे Anxol tablet का। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं, सावधानियाँ और आपको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Anxol tablet मनीष फार्मास्यूटिकल्स का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। इसका कंटेंट होता है डॉक्सिलामाइन सक्सीनेट 25 एम जी। ये एक सैम्पल प्रोडक्ट है, तो अपन इसी का रिव्यू कर रहे हैं। अब जान लेते हैं इसके क्या क्या यूजेज हैं। तो Anxol tablet एक एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन है। इस टेबलेट का उपयोग मॉर्निंग सिकनेस, इंसोम्निया और एलर्जिक कंडीशन में किया जाता है। जैसे कि अगर किसी को प्रेगनेंसी के कारण मतली होना, उल्टी होना, चक्कर आना या खाली उबके आते हैं, तब इस टेबलेट का उपयोग आपके लिए काफ़ी लाभदायक है। और भी अगर कोई पेशेंट है जिसे एलर्जी कंडीशन के कारण नाक बहना, छींकना, खुजली और पानी की आंखें जैसी समस्याएं हैं, तो इसका यूज़ काफ़ी इफेक्टिव है। और भी इस टेबलेट को डॉक्टर्स कई बार अनिद्रा जैसी प्रॉब्लम में भी लेने की सलाह देते हैं, क्योंकि क्या होता है कि डॉक्सिलामाइन सक्सीनेट की मात्रा अगर 10 एम जी हो तो वो उल्टी और मतली के काम में ज़्यादा यूज़ में ली जाती है। पर अगर यही मात्रा बढ़ाकर अगर 25 एम जी कर दी जाए तब इस टेबलेट को अनिद्रा में यूज़ किया जाता है। ये टेबलेट नींद लाने में सहायक होती हैं और इसका उपयोग अल्पकालिक सीडेटिव के रूप में भी किया जाता है और भी इसे हाइव्स और स्किन रैश जैसी समस्याओं में भी यूज़ किया जाता है। ये टेबलेट ब्रेन में न्यूरोट्रांसमीटर पर काम करती हैं, जो मतली की भावना को ट्रिगर करती हैं और उल्टी को रोकती हैं। अब जान लेते हैं इस टेबलेट के सावधानी के बारे में। तो अगर किसी मरीज़ को ग्लाउकोमा की शिकायत है, गैस्ट्रो से रिलेटेड कोई समस्या है या फिर अगर किसी को अस्थमा की शिकायत है, तो ये लोग इसका यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह लें या फिर ना करें। और अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका यूज़ करें। साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है और ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो ये लोग भी इस टेबलेट का यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, उसके बाद ही इसका यूज़ करें। अब जान लेते हैं इसका डोज के बारे में। तो नॉर्मली इस टेबलेट को खाली पेट दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है, पर अगर पेशेंट की स्थिति ज़्यादा ही ख़राब है तब ऐसे में डॉक्टर्स इसका डोज चेंज भी कर सकते हैं और इसे दिन में दो बार भी दिला सकते हैं। फिर भी इसका यूज़ आप स्पेशली डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो है स्लीपीनेस होना, जलन महसूस होना, पेट खराब होना और सर दर्द होना। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई अदर साइड इफ़ेक्ट नज़र आए। अगर कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.